नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और अभी हम मौजूद हैं Delhi के सुल्तानपुरी विधानसभा के सुल्तानपुरी ए तिरालीस वार्ड में, जहां से नगर निगम चुनावों में इस बार Aam Aadmi Party की जीत हुई है और पूरे Delhi में ही 134 सीटों पर Aam Aadmi Party जीती और 15 साल की सत्ता से बेदखली BJP की हुई है निगम में। इस लेकिन इस चुनाव में एक और महत्वपूर्ण चीज़ हुई है, Delhi के इतिहास में पहली बार हुई है। Delhi में पहली बार कोई transgender महिला पा, पार्षद जीत के आई है। उनसे मिलने के लिए, उनसे समझने के लिए उनका राजनीतिक संघर्ष किस तरह का रहा है, सामाजिक संघर्ष कैसा रहा है और आगे वो राजनीति के अपने परिदृश्य को कैसे देखती हैं और जो जनता के मुद्दे हैं उनको किस तरह समझती हैं, इनसे बात करके समझने की कोशिश करेंगे। हम बात कर हमारे साथ बात करने मौजूद है बॉबी जी, जो सुल्तानपुरी तिरालीस से पार्षद चुन के आई हैं। अच्छे खासे मारे छः हज़ार के मार्जिन जीत के आई हैं आप।
छः हज़ार सात सौ चौदह वोटों से।
आपका NewsClick में स्वागत है।
जी जी धन्यवाद, आपका भी स्वागत है, धन्यवाद।
सबसे पहला तो आप इस चुनाव के नतीजों को और अपनी चुनावी जीत को कैसे देख रही हैं और कैसे समझती हैं, इसके बारे में क्या है?
सर सबसे पहले तो मेरी जीत जनता को समर्पित, जो जनता ने इतना बढ़ चढ़ के मुझे इतना प्यार और सम्मान दिया है, उसके लिए मैं हमेशा जनता की आभारी रहूँगी सर।
अब जो चुनाव आप जीत गई, चुनाव से पहले चुनाव में भी एक चुनावी संघर्ष रहा होगा, लेकिन बचपन से लेके अभी तक का जो आपके समुदाय, जिस समुदाय से आती हैं, उसको हम हम सब जानते हैं कितनी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। परिवार से लेके समाज से लेके हर उसको किस निगाह से देखता है। वहाँ से निकलकर यहाँ तक पहुँचने का संघर्ष कैसा रहा है, वो आप हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे तो बताइए।
सर पहले तो मैं क्या कहते हैं, हम मैं एक संस्था चलाती हूँ, हिंदू युवा समाज एकता अवाम आतंकवाद विरोधी समिति के मैं Delhi प्रदेश अध्यक्ष रही हूँ और इसी एनजीओ के हमारे ओम प्रकाश प्रधान जी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। तो मैंने अपना जो भी ये राजनीति जो शुरू करी अपने एनजीओ के माध्यम से शुरू करी और क्या कहते हैं, मैं अन्ना हजारे जी मूवमेंट से भी जुड़ी हुई हूँ, उनका इस मूवमेंट का भी हिस्सा रही हूँ मैं। और क्या कहते हैं, इसी को सारी चीज़ों को लेते हुए जैसे कि गरीब लोगों की मदद कर दी, जैसे किसी विधवाओं को राशन वगैरह दे दिया, आज भी देती हूँ सौ डेढ़ सौ गरीब महिला को राशन। बहुत सारी गरीब बच्चियों की शादी करवा चुकी हूँ। और जो भतेरे लोग, जो मजबूर लोग आते हैं, जो कि खाने से खाने की व्यवस्था नहीं होती, कपड़े लत्तों की, इस तरह की व्यवस्था उन लोगों के लिए मैं करती हूँ। यही सारी चीज़ों को देखते हुए आज मतलब कि आ, क्या कहते हैं, Aam Aadmi Party ने मुझे जो टिकट दिया और इतना मान सम्मान Arvind Kejriwal जी ने जो मुझे दिया, मैं हमेशा उनकी दिल से हमेशा शुक्रगुजार रहूँगी।
आप आपने बताया किस तरह से आपने एक संस्था बनाई, संस्था से फिर आप अन्ना आंदोलन और बाकी जगहों से आती हुई चुनावी राजनीति में आई। लेकिन अगर आप बताना चाहें कुछ अपने बचपन के बारे में, क्योंकि जिस तरह का संघर्ष आपके समाज के लोगों को करना पड़ता है वो किसी से छुपा नहीं, तो वो बचपन आपका कैसा रहा, पारिवारिक बैकग्राउंड कैसा था और वहाँ से जो आगे की स्थिति वो कैसी रही, उसके बारे में कुछ बताइए।
देखो सर, हमारा तो बचपन ऐसा होता है, हमारा तो जो भी होता है हम लोगों के तो जो परिवार होते हैं तो हमारे गुरु जो गुरुजी होते हैं वही हमारा परिवार होता है। उसमें वो बहुत सारे शिष्य वगैरह होते हैं तो वही एक हमारा परिवार होता है, वही एक हमारा समाज होता है, है ना। तो कठिनाई तो देखो होती है, कठिनाई तो बहुत सारी थी। जिस टाइम पे मैं छोटी थी अपने गली में बच्चों के साथ खेलती थी, जैसे कंचे वगैरह या बैडमिंटन या और कोई खेल वगैरह खेलती थी, तो उसमें लोग थोड़ा सा भेदभाव करते थे, अरे ये तो मतलब ये है, Kinnar है और हिजड़ा है, इस तरह की बातें, मतलब संघर्ष तो था ही, झेलना पड़ा मुझे, मगर कोई बात नहीं, वो जो जो चीज़ है तो है, तो भगवान को पता ही कि क्या है, मगर कहीं ना कहीं तो महसूस होता ही है।
आप जिस परिवार से अलग होके आपको एक गुरु जी के पास रहना पड़ता है, ये एक व्यवस्था है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है जो परिवार सबसे पहले अपने बच्चों को, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो चाहे और भी कोई उसकी संतान है, लेकिन पहला भेदभाव तो वहीं से दिखता है जब परिवार डिसोन कर देता है आपकी कम्युनिटी के या जिस समुदाय से बच्चे माने जाते हैं Gender के बेसिस, पहला भेदभाव तो वहीं शुरू होता है, वो आपने भी देखा था।
हम्म, हम्म।
उसके बाद जिस तरह का भेदभाव या बाकी चीज़ें समाज में है, क्या आपको लगता है जो आप जिस तरह से चुनावी राजनीति में सफल हुई हैं, समाज का दृष्टिकोण बदलेगा या आपके लिए अब बदल रहा है?
नहीं देखो, मतलब कि जिस तरह से मैं एक आगे होकर आई, राजनीति में आई और इस तरह की मतलब कि मेरी पार्टी ने भी पहल की और मैंने भी आगे होके आई, तो मैं यही चाहती हूँ कि मतलब कि समाज के अंदर कुछ ना कुछ तो बदलाव होना चाहिए और बदलाव मैं भी लेकर आऊँगी। जैसे कि हमारे यहाँ पहले के भी और भी BJP के Congress के पार्षद रहे हैं, जो कि सिर्फ उन्होंने कोई काम भ्रष्टाचार के अलावा कोई काम ही नहीं किया, सिर्फ भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार कोई काम ही नहीं किया। गलियां गंदी पड़ी हैं, गलियां बंदी बनी नहीं है, रोड बने नहीं है, पार्क इतने गंदे, जगह जगह रोडों पे कूड़े के ढेर लगे हुए हैं। जिनके माँ बाप उनकी फीस अफोर्ड नहीं कर सकते, मैंने वो भी किया। चाहे तो मैं यहाँ ही रहती, दूर नहीं बेटा आप मेरा सर्वे करवा सकते हो, है ना। तो बेटा मैंने इस तरह का काम हमेशा ही किया और हमेशा ही यही काम मैं करना चाहती हूँ और हमेशा यही करूँगी। तो आप लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि देखो, अभी तक मैंने कम से कम अपनी लाइफ में सौ डेढ़ सौ गरीब लड़कियों की मैंने शादी कर दी है ना। और कितने सारे आज भी ऐसे ब्लाइंड लोग हैं जिनका मतलब कि महीने का खर्चा भी मैं देती हूँ, रेंट का किराया भी मैं देती हूँ, महीने का राशन भी मैं देती हूँ, है ना। ये सारी चीज़ें मैं करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि क्यों ना मेरे पास बहुत सारा पैसा होता कि जितने ऐसे लोग हैं जो गरीब है, जो खा नहीं सकते, पी नहीं सकते, पहन ओढ़ नहीं सकते, उन लोगों की मैं मदद करूँ, ठीक है। तो आप लोगों से बेटा यही मैं एक रिक्वेस्ट करने आई हूँ कि आप लोगों को पता है जैसे कि Delhi के अंदर हमारे Arvind Kejriwal जी की सरकार है, उन्होंने क्या काम किए, है ना, और उनको वोट क्यों देना चाहिए हमें।
है ना। देखो उन्होंने कितना अच्छा काम किया। आज उन हमारी सरकार को आठ साल भी पूरे नहीं हुए और आठ साल में एक हमारे Delhi में जो कि हमारे मुख्यमंत्री तीन तीन बार जनता के चुने हुए मुख्यमंत्री तीन तीन, और एक हमारी पार्टी में ही एक वो मतलब कि ताकत है बोलने की कि अगर हमने काम किया हो तो हमें वोट देना वरना मत देना।
ये तो सच्चाई आप बता रहे हैं, राजनीति में जिस तरह से काम होता है। आ, लेकिन जैसे आप समाज सेवा करते रही हैं, अब राजनीति में हैं, लेकिन इससे पहले आपको जीवन भरण करने के लिए सबको कुछ ना कुछ आमदनी चाहिए होता है, खर्च होता है। आप अपना परिवार या अपना घर चलाने के लिए क्या काम करती थी, किससे आपका गुजारा चलता था?
वही देखो हम लोग Kinnar लोग हैं, हम लोग हमारे लोग का क्या काम होता है, हमारा कोई साइड बिजनेस तो होता नहीं है। हमारे तो ये जैसे बच्चों की बधाई ले ली, शादियों की बधाई ले ली, किसी न्यू मकान की ओपनिंग वगैरह ले ली, इस तरह से यही नाच गाकर अपना हम गुजारा करते थे, अपना अपना भी, अपने गुरुओं का भी और गुरु के जो शिष्य थे उनका सभी का भी।
हालांकि उसमें कमाई होती है, लेकिन साथ साथ लोग ताना भी मारते हैं बहुत सारे।
ताना तो मारते हैं, मगर क्या करें, ताना मारते हैं तो किसी ना किसी हाल में तो जीना तो पड़ेगा ना।
तो इसके साथ ही अब अगर आप राजनीति में अब आप आ गई हैं, अब आप अपने इलाके के काम के लिए क्या सोचती हैं, आपके पास क्या प्लान है चुनाव में, राजनीति में आगे क्या करना चाहती हैं आप?
मेरे देखो राजनीति का यही सबसे पहला यही मेरा काम होगा कि मेरे एरिए को लेके साफ़ सफाई, क्योंकि आज से पहले जो भी पार्षद यहाँ पे रहे उन्होंने कोई भी साफ़ सफाई, पार्क, गली, स्कूल, क्या कहते हैं, रोडों पे गंदगी के सिवा सिवा उन्होंने कुछ नहीं दिया। तो सबसे पहला मेरा यही काम होगा अपने एरिए को साफ़ सुथरा स्वच्छ बनाना, ताकि लोग लोगों ने आज मुझे काउंसलर बनाया तो वो गर्व कर सके कि यार हमने लेडीज़ को भी जिताया और मर्द को भी जिताया, यार ये कहीं ना कहीं हमने ऐसी कैंडिडेट जिताई है जो कि हमारे बीच में भी रहती है और हमारे क्षेत्र का जो भी पालक पार्क है, गलियां हैं, नाली है, सीवर, इन लोग इन, इन चीज़ों पे भी बहुत अच्छा काम कर रही है। जैसे कि मैंने अभी राज पार्क में मैंने अभी शपथ भी नहीं ली, मगर मेरा काम मैंने जनता के बीच में जाना शुरू कर दिया है। राज पार्क में इतना गंदा पार्क था, मैंने वो ठीक करा दिया। ए ब्लॉक की मस्जिद के यहाँ पे जो 20 साल से किसी भी पार्षद ने, पार्षद और यहाँ के पूर्व एमएलए ने कोई मतलब जिन्हों के कानों पे जू तक नहीं रहेंगी, मैंने आज वो जाके पूरा नाला साफ करवा दिया।
आज आप आज काम शुरू कर चुकी हैं आप?
नहीं, काम तो मैंने जब से जीती, सात तारीख से जीती, जब से शुरू कर रखा है, स्टार्ट कर रखा है।
अच्छा, जैसे चुनावी राजनीति में आए तो बहुत सारे दल थे, BJP भी है, Congress भी है, लेकिन आपने Aam Aadmi Party ही क्यों चुनी? या आम पार्टी ने आपको चुना या आपने पार्टी को चुना? दोनों में क्या हुआ, आपने इस पार्टी को सबसे पहले क्यों चुना?
मैंने Aam Aadmi Party को चुना, मैंने इसलिए चुना, मेरा मकसद ये था Aam Aadmi Party को चुनने का, क्योंकि आज तक मैंने जब से होश संभाला है, BJP और Congress की भी सरकार रही Delhi में, BJP की Congress की सरकार, जिन्होंने आज तक कोई काम इस तरह का नहीं किया जिसके जो हमारे माननीय Arvind Kejriwal जी ने किया।
हम्म।
देखो हॉस्पिटल इतने अच्छे कर दिए, हम्म, जिनमें दवाई गोली फ्री है, स्कूल, आज आप सरकारी स्कूलों की स्थिति देखें तो प्राइवेटों से अच्छी स्थिति सरकारी स्कूलों की। जगह जगह मोहल्ला क्लिनिक बना दिया उन्होंने, बड़े बुजुर्ग को तीर्थ यात्रा फ्री करवा दिया है और हमारे जितनी बहन बेटी महिला उन्हों के लिए बसों में टिकट फ्री करा दिया। तो आज से पहले इस तरह के काम किसी सरकार ने नहीं किया। तो मैं अपनी सरकार की माननीय Arvind Kejriwal की जितनी प्रशंसा मैं आज करूं उतनी मेरे लिए कम होगी। मैं कोई यहाँ पे पैसा कमाने नहीं आई हूँ, ठीक है ना, मुझे पैसा कमाना है, मैं तो यहाँ पे आई हूँ सेवा भाव करने के लिए। पंद्रह साल से मैं सेवा कर रही हूँ और मैं अब भी चाहती हूँ कि आप लोगों की सेवा कर सकूँ।
ठीक है, आप बता रही हैं जो अपने सरकार की तारीफ़ें करना, और तारीफ़ें करना आपका है भी क्योंकि आप पार्टी के कार्यकर्ता हैं। लेकिन इसके अलावा अगर हम आपके इस चुनावी राजनीति में सफल जिस तरीके से आप हुई हैं, क्योंकि एक मार्जिन जो आपका है वो बाकी कई आम कैंडिडेटों से बहुत ज़्यादा है। निगम चुनाव में 6000 का मार्जिन बहुत अच्छा माना जाता है। तो आज आप समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं, जो समाज आज भी पुरुष प्रधान समाज है, जहां महिलाओं के साथ तो भेदभाव है ही, लेकिन आप जिस थर्ड Gender या transgender मान कहा जाता है जिन्हें, उनके साथ जिस तरह का भेदभाव है जो समाज करता है, उसको आप क्या संदेश देना चाहेंगी, क्या कहना चाहेंगी?
देखो, प्रधान देश है, पुरुष प्रधान देश है, मगर कोई बात नहीं, हमारी जो लेडीज़ हैं, हमारी जो महिला हैं, वो भी आजकल देखो हमारे क्या कहते हैं, अभी हमारे देश की राष्ट्रपति हैं, हमारी क्या कहते तो क्या कहते हैं वो द्रौपदी मुर्मू जी, तो वो भी तो एक महिला है ना, उनको इतने बड़े संवैधानिक पद पे बैठी हुई है। तो आजकल ये कोई सोच का कोई वो हेरफेर नहीं है। आजकल महिला और पुरुष में कोई भेदभाव नहीं है, महिला भी पुरुष के साथ साथ मतलब कंधे से कंधा मिला के चलती है। और रह गई हमारी बात, तो आप ये भी सुन लीजिए कि हम लोग भी एक क्या कहते हैं, अभी Delhi में एक पहला ऐसा मेरा नाम है जो कि मैं पार्षद चुन के आई हूँ। तो कोई बात नहीं, आजकल लोग पढ़े लिखे एजुकेटेड लोग हैं, उनको समझ में आता है कि समाज में कौन अच्छा काम कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है। तो मैं, मेरी पहचान, मेरी जो पहचान मेरे काम से मेरी पहचान होगी, मैं चाहती हूँ मेरे काम से मेरी पहचान होनी चाहिए। तो इस तरह का अपने क्षेत्र में मैं काम करने वाली हूँ ताकि लोग मुझे जाने कि हाँ वो एक Kinnar थी जिसने कि इतना अच्छा काम किया, ताकि लोग मतलब मेरे ऊपर गर्व महसूस कर सकें।
लेकिन जैसे आप आप खुद आई, जो परिवार से आपको डिसोन कर दिया गया, आपको परिवार ने अपने परिवार से हटाया और गुरुजी के पास भेजा, लेकिन का आप ये नहीं चाहती जो परि, परिवार ऐसे बच्चों को भी एक्सेप्ट करे जैसे बाकियों को पढ़ाता लिखाता है, उनको आगे बढ़ाता है, क्या उनके साथ भी इस तरह का नहीं होना चाहिए? उनको बाहर करना परिवार से आप क्या लगता है ठीक है, या परिवार उनको भी पढ़ा लिखा के जैसे बाकी लोगों को आगे बढ़ाता है आगे बढ़ाए? क्योंकि आज के समय में मैम कई सारे उदाहरण हैं, कई सारे transgender हैं जो पढ़ लिख के अच्छे पोस्टों पे भी गए हैं और राजनीति में भी Delhi में पहला है, लेकिन मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में कई ऐसी जगह जनप्रतिनिधि के तौर पर चुन के आए भी हैं।
नहीं, मैं तो ये चाहती, देखो जो माँ-बाप हैं, जो हम लोगों की कम्युनिटी है, जो उनकी, मैं ये चाहती हूँ कि उनकी इच्छाओं को समझो, उनकी मतलब कि अंदर की भावना को समझो कि हम क्या चीज़ है, तो हमारी फीलिंग्स को भी समझो कि हम क्या है क्या नहीं है। तो इस चीज़ को भी समझना चाहिए, पेरेंट्स को समझने की ज़रूरत है। और मैं यही चाहूँगी कि जो हमारे कम्युनिटी से भी पढ़ लिख के जो आगे बढ़ना चाहते हैं तो उनके माँ बाप को उनको सपोर्ट करना चाहिए।
तो इस पे तो आप लोगों की बड़ी ज़िम्मेदारी होगी जो आप लोग जीत के आए हैं, चाहे आप आए चाहे कहीं और राज्य में, समाज में आगे हैं, उनकी ज़िम्मेदारी है जो बाकी लोगों को इस तरीके से मेन स्ट्रीम में लाएँ।
हम्म।
तो आपका इस तरफ़ कोई प्रयास होगा क्या?
नहीं, मेरा प्रयास है ना।
क्योंकि नगर निगम स्कूलों में भी हम देखें तो सबसे पहली जो प्राथमिक जगह है जहाँ से बच्चे का पढ़ाई लिखाई शुरू होते हैं नगर निगम, वहाँ आज आज आप लोग, आज आप जीत के आई हैं, तो आप पे भी ज़िम्मेदारी होगी और आपकी सरकार जो निगम में आई है उस पर भी ज़िम्मेदारी होगी। तो इस तरफ़ क्या अपने पार्टी के नेताओं का आप ध्यान दे दिलवाएँगी जो इस तरफ़ क्या किस तरह से काम हो और क्या आपके साथ हुआ जो दूसरे के साथ ना हो?
नहीं नहीं, मैं चाहूँगी, देखो मेरी जो कम्युनिटी है, मैं अपनी कम्युनिटी के लिए भी चाहूँगी कि जो मेरी कम्युनिटी के राइट्स हैं, जो उनके अधिकार हैं, मैं चाहूँगी कि उनको उनके अधिकार दिलाने में मैं उनकी मदद करूँ इस तरह का। और क्या कहते हैं, अपनी सरकार से भी कहना चाहूँगी भाई इस तरह का आप कुछ ऐसा काम करिए कि जो ट्रांसजेंडरों के लिए, किन्नरों के लिए भी कुछ ऐसा व्यवस्था की जाए ताकि उनके लिए एक अच्छा स्कूल या सेंटर होम कुछ इस तरह का खोला जाए ताकि वो अपनी Education शिक्षा वहाँ से प्राप्त कर सकें।
शुक्रिया न्यूज़ क्लिक को समय देने के लिए, आपने सभी सवालों का जवाब दिया। ये थी बॉबी जी जो Delhi नगर निगम में पहली ट्रांसजेंडर पार्षद थी, जिन्होंने हमारे हर सवालों का बेबाकी से जवाब दिया और उन्होंने बताया समाज किस तरीके से आज भी इतना आधुनिक होने के बाद भी Gender के सवाल को लेके पिछड़ा हुआ है और किस तरह से सामना करना पड़ता है, जो इन्होंने भी किया और बाकियों के लिए भी है। लेकिन इनको उम्मीद है जो भविष्य का समाज इससे बेहतर होगा और उसके लिए भी काम करेंगी। अभी के लिए इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद।